You are an example to the world, an example which should be celebrated.
Bharat के अंदर एक raisina dialogue हो रहा है जो कि आज शुरू हुआ है।
भारत में ग्रीस के प्राइम मिनिस्टर इस वक्त मौजूद हैं और उन्होंने भारत की डेवलपमेंट देखी है, इसकी तारीफ़ की है। प्राइम मिनिस्टर Modi की बहुत ज़्यादा तारीफ़ की है, बोला है I am privileged to be in India.
किस्मत की देवी और जो ताकत और पावर की देवी है वो नरेंद्र Modi अपनी हथेली पे लिखवा के आए हैं।
यहाँ एक बात यह भी है कि भारत में ऐसा क्या है कि कोई भी जाता है उनका दीवाना हो जाता है, तारीफ़ें करता है उनकी, अपने ट्विटर पर ट्वीट्स भी करता है।
और Pakistan में अभी क्या बहस चल रही है कि कौन ज़्यादा सीटें जीता है कौन नहीं जीता है। यहाँ पे मैंडेट का एहतराम नहीं किया जा रहा और वहाँ पर जो इलेक्टेड ऑफिशियल्स हैं भारत के वो किस तरह आ, मतलब अपने मुल्क के लिए फ़ैसले कर रहे हैं।
भारत के अंदर एक raisina dialogue हो रहा है जो कि आज शुरू हुआ है और ये एक एनुअल कॉन्फ्रेंस कही जाती है जियो पॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमिक्स पे, जिसका मतलब ये है कि दुनिया के जितने भी चैलेंजेस हैं उनको इंडियन लेंस से दुनिया को बताने की कोशिश करना, इंडिया क्या सोच रहा है और दुनिया को इंडिया में लेके आना और कहना, जैसे म्यूनिक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस है, जैसे आपने डेवोस सुना होगा, इसी तरह रशिया भी एक कराता है। ये एक ट्रेंड है जो है वो इमर्ज हो गया है। Pakistan में भी एक मार्गला डायलॉग होता है जिसमें दुनिया के दो चार मुल्कों से लोग आ जाते हैं। अब देखें इसमें आप इंटरेस्टिंग बात यह है कि पच्चीस सौ, मैंने आपको कहा ना पच्चीस सौ पार्टिसिपेंट्स दुनिया की एक सौ पंद्रह मुल्कों से इंडिया के अंदर फ़्लाइट्स पे आ रहे हैं, ठीक है। और जो Pakistan में ये एक मार्गला डायलॉग कराते हैं उसमें मेरा ख्याल है हार्डली थोड़े से लोग आते हैं, हम तो इतने लोगों को हैंडल ही नहीं कर सकते। और एक सौ पंद्रह दुनिया के मुल्कों से लोगों को लेके आना और दुनिया को बताना कि इंडिया क्या सोच रहा है, भाई आ, इंडिया का नैरेटिव बिक रहा है, इसीलिए दुनिया की कहानी सुनने आएंगे ना। और इसमें ज़ाहिर बात है ministers, presidents, military commanders, technology leaders, बड़े तगड़े तगड़े लोग आ रहे हैं इसके अंदर। सो ये इंडिया ने एक ऐसी चीज़ शुरू की है, ये दो हज़ार सोलह में शुरू की। उस वक़्त इन्होंने मतलब उस वक़्त भी सौ स्पीकर लेके आने में कामयाब हुए थे, थर्टी फाइव कंट्रीज़ को इन्वॉल्व किया था। उस वक़्त इनका जो थीम था वो एशिया के ऊपर था, रीजनल एंड ग्लोबल कनेक्टिविटी, कि एशिया को क्या कैसे करना है। Pakistan को नहीं बुलाते, ठीक है जी, Pakistan को इसलिए नहीं बुलाते, उस वक़्त भी डॉक्टर जयशंकर जो थे, ये बेसिकली डॉक्टर जयशंकर का ही आइडिया है ये सारा, और वो डॉक्टर जयशंकर का इसलिए आइडिया है, उस वक़्त डॉक्टर जयशंकर फॉरेन सेक्रेटरी थे, if I am not wrong. At that time doctor Jaishankar ने ये फैसला किया कि भाई ये चीज़ होने वाली है, ये ज़रूरी है, इसके ऊपर फोकस करें, इसके ऊपर ध्यान दें, ये चीज़, ये एक डायलॉग चाहिए। फिर उन्होंने अच्छा भला पैसा डाला इसके अंदर, अब देखिए ना, ग्रीस के जो प्राइम मिनिस्टर वहाँ पे आए हुए हैं, ठीक है, उनको बड़ा प्रोटोकॉल दिया है ग्रीस को इन्होंने, और बाकी दुनिया के लोग भी जो हैं वो आए हुए हैं, लेकिन ग्रीस को बड़ा लंबा चौड़ा उन्होंने प्रोटोकॉल दिया है। और जो ग्रीस के वज़ीर आज़म वहाँ पे बात कर गए हैं वो तो इंडिया के लिए वो जिसे कहते हैं ना छक्के पे छक्का मार के गए हैं। वो कह रहे हैं कि इंडिया जो है वो लीडिंग डेमोक्रेसी है ग्लोबल साउथ की। अब इंडियंस क्योंकि ग्लोबल साउथ टर्म बड़ी इंपॉर्टेंट यूज़ करते हैं।
देखिए, जदोजहद तो आर्मी ने की है। Pakistan आर्मी को कोई ना कोई प्राइम मिनिस्टर चाहिए, अदरवाइज़ पीपीपी और पीएमएलएन का जो अलायंस है वो उन दोनों को सूट नहीं करता और उनको सरकार भी सूट नहीं करती। Pakistan की जो इकोनॉमिक सिचुएशन है विच इज़ टेरिबल, जो Pakistan में टेररिज्म हो रहा है विच इज़ टेरिबल, तो इस सारी सिचुएशन में सूट तो किसी को नहीं करता। इवन तहरीक इंसाफ वाले भी सरकार में नहीं बैठना चाहते, उनको भी पता है तीन महीने बाद वो इतने बिल उनके सर पर आएंगे कि वो बिल बुला उठेंगे। दुख होता है कि भारत जो दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है, उसकी बगल में जो देश है वो टेररिज्म, फाइनेंशियल क्राइसिस और अपने हमसायों को दुख देता देता आज इस स्टेज पे आया है कि ना सिर्फ दिवालिया होने वाला है बल्कि उसकी डेमोक्रेसी का भी दिवालिया हो चुका है। देखिए, मैं मुझे नहीं लगता कि नई सरकार, ये कोई नई सरकार तो है नहीं, ये तो पीडीएम टू सरकार है और सब चाहते हैं वहाँ के ख़ास तौर पर दो पार्टियों के लोग के भारत के साथ ताल्लुक अच्छे हों, लेकिन आर्मी अच्छे ताल्लुक नहीं होने देगी। सरकार तो आर्मी की है, हमेशा से आर्मी उस देश को चला रही है, आइंदा भी आर्मी उसी देश को चलाएगी। जो नफ़रत के बीज बोए हैं सेवेंटी सिक्स ईयर्स से, वो रातों रात कैसे जाएंगे? तो मुझे कोई उम्मीद नहीं है कि उनके ताल्लुक जो हैं Pakistan के साथ, जो ताल्लुक होंगे भारत के साथ, वो अच्छे बना सकेंगे।
हमको अल्लाह ने एक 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 इंडस्ट्रियल पावर बनने के लिए नहीं बनाया था, अल्लाह ने हमको इसलिए बनाया था कि हमने ग़ज़वा हिंद लड़ना है और हमने पूरा
नहीं, ग़ज़वा हिंद कैसे आप लड़ेंगे? मतलब मैं जो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पेशन गोई की उस पर तो कोई बहस नहीं हो सकती, वो हम नहीं।
जी हम कैसे लड़ेंगे वाला सवाल है।
असल मेरा क्वेश्चन ये है कि Pakistan में जो इस वक्त हालात हैं, लोगों के खाने के मसाइल, इन्फ्लेशन आप देखिए, अंदरूनी एतबार से हम खलफिशार का शिकार, एटम बम तो हमने बना लिया ठीक है, लेकिन बाकी
I agree with you Abdul Basit भाई, कम अज़ कम हम पाकिस्तानियों को इस बात में शक नहीं करना चाहिए। अभी हमारे हमसाए में अफ़गानिस्तान था जिस पर 40 साल के अंदर दो सुपर पावर्स ने कब्जा किया।
हम्म
पहले रशियंस सोवियत्स आए, उसके बाद अमेरिकन आए।
हम्म
लेटेस्ट हिस्ट्री में दुनिया के पिछले कई सौ साल की तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ कि एक मुल्क पे 50 साल के अरसे में दो सुपर पावर्स ने कब्जा किया हो और दोनों शिकस्त खा के निकल गई। अफगान तालिबान या मुजाहिदीन के पास क्या था?
बात यह है कि दीज वॉर्स, ठीक है, अफगानिस्तान ऑक्यूपाई हुआ, नहीं अफगानिस्तान।
तो आप ये चाहते हैं कि Pakistan भी उसी लेवल तक पहुंच जाए।
अगर हम बात करें ना Pakistan की इन्वेस्टमेंट कहीं जा रही है और ना Pakistan को इन्वेस्टमेंट कहीं से आ रही है। ऑन साइड अगर हम आज की बात कर लें, हमने देखा ग्रीस के प्रेसिडेंट आते हैं इंडिया और आके कहते हैं कि भाई हमें जो है ज़रूरत है आपकी और आप हमारे मुल्क में इन्वेस्ट करें। बीस मिलियन बीस बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा इंडिया इन्वेस्ट करने जा रहा है। उन्होंने कहा हम भी करेंगे जितना पॉसिबल हुआ हमसे। उन्होंने एग्रीमेंट साइन किए, फिर ये हुआ। इंडिया अगर इस तरह से कर रहा है, हम उन्हीं से निकले हुए हैं, हर चीज़ एक जैसी थी, लेकिन आज उनके तरक्की और हमारी तरक्की में बहुत फ़र्क आ गया। क्यों?
मैं ये बात करना चाहूँगा कि आप ट्रेड की बात कर रहे हैं। आप देखिए जो मुल्क की सिचुएशन है, जो Pakistan में जो कुछ हो रहा है, मेरी तो समझ से बालातर है। आप इस मुल्क की आप हम बात करें तो sixty five to seventy percent youth है। अगर यूथ ही कुछ करना नहीं चाह रही तो ट्रेड तो बहुत दूर की बात है। अब आपके fundamental organ of the state हैं, लेजिस्लेचर है, जुडिशरी है, एग्जेक्टिव है। आप देख लें आपका ग्राफ यहाँ पे ही क्या है, आपके एग्जेक्टिव में क्या हो रहा है, आपकी जुडिशरी में क्या हो रहा है, और आपकी जो मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि देखें आप मुल्क में ये जो पार्लियामेंटेरियन है, ये जो मौजूदा सिचुएशन में जो सियासत हो रही है, इस पे क्या हो रहा है, समझ से बालातर है। मैं यही कहना चाहूँगा कि देखें जब तक ये यूथ जो 65 टू 70 परसेंट यूथ है वो सामने नहीं आएगी, आपके मुल्क के हालात कभी भी सीधे नहीं हो सकते।
भारत दौरे पर आए ग्रीस के प्राइम मिनिस्टर किरियाकोस मित्सोटाकिस ने प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi के साथ नाइन्थ raisina dialogue में चीफ गेस्ट और की नोट स्पीकर के रूप में शिरकत की। इस दौरान पीएम Modi ने किरियाकोस के साथ बायलैटरल वार्ता करने के बाद प्रेस को संबोधित किया। ग्लोबल स्टेज पर भारत की भूमिका के महत्व पर जोर देते हुए ग्रीक पीएम किरियाकोस ने कहा कि जब ग्लोबल डिबेट या चुनौतियों के समाधान की दिशा तय करने की बात आती है तो आज भारत को सर्वसम्मति निर्माण के रूप में जाना जाता है। उन्होंने ये भी कहा कि जियोग्राफिकल, कल्चरल और स्ट्रैटेजिक प्रॉक्सिमिटी को देखते हुए ग्रीस भारत और यूरोप के बीच वार्ताकार के रूप में कार्य कर सकता है। मित्सोटाकिस ने प्रधानमंत्री Modi की प्रशंसा करते हुए कहा, उन्हें उनमें एक दूरदर्शी लीडर और एक सच्चा दोस्त मिला है। उन्होंने कहा कि भारत ग्रीस संबंध द्विपक्षीय संपर्कों से परे है। ग्रीक पीएम ने प्रधानमंत्री Modi के साथ एक जॉइंट स्टेटमेंट देते हुए कहा कि पिछले साल मैंने एग्रीकल्चर और डिफेंस जैसे महत्वपूर्ण क्षेत्रों में एक एमओयू पर हस्ताक्षर किए थे। दोनों देशों में हाई ग्रोथ रेट पर प्रकाश डालते हुए पीएम मित्सोटाकिस ने कहा कि आपसी निवेश भारत और ग्रीस के बीच बायलैटरल रिलेशन का एक प्रमुख लक्ष्य है। उन्होंने कहा, भारत दुनिया के सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था है।